राम्च्रित्रमानस बालकांध मास्प्रायन छटे विश्रानम्द सिप्टरंभ बाडे खल बहु चोर जुवारा जे लंपट पर धन पर दारा मा नहीं मातू पिता नहीं दिवा सादुन नन करवाव ही सीवा प्राय दहन और प्राय इस्ट्रि पर मन चलाने वाले दोस्ट चोर और जुवारे बहुत बढ़ गे लोग माता पिता और देताओं को नहीं मानते थे और साद्धों की सेवा करना तो दूरहा उल्टे उनसे सेवा करवाते थे जिनके ये अचरन भवानी ते जान ही निसीचर सब प्रानी आतिशय देखी धरम के गलानी परमसभीत धरा अकुलानी शिरे शेव जी कहते हैं कि हिब भवानी जिनके ऐसे आचरन हैं उनसा प्रानिय को राक्षस के ही समझना चाहिए इस प्रकार धरम के प्रती लोगों को इअतिशय गलानी अरुची अननास था देख करके प्रभु अत्यंत वहिवीत एम्व्याकल हो गई मैं सोचने लगी कि परतों नदियों और समुद्रों का बोज मुझे इतना भारी नहीं जान पड़ता जितना भारी मुझे एक परत द्रोही दूसरे का अनिष्ट करने वाला लगता है प्रिथी सारे धर्मा को प्रिप देख रही है पर रावन से भैभीत ही मैं कुछ बोल नहीं सकती धेनू रूप धरी हिद्दे ही विचारी गई तहां जहां सुर मुनि जारी निज्य संताप सुनाई सी रोई काहूं ते काच्छू काज ना हुई अन्त में हिद्दे में सोच विचार करके गव का रूप धारन करके धर्ती वहांगी जहां सब देवता अर्मुनी छिपे थे प्रिथी ने रोप करके उनको अपना दुख सुनाया पर किसी से कुछ काम नहीं बना सर्मुनी गंधर्वा मिली करी सर्वा गे विरंची के लोका संग गोतनु धारी भूमी विचारी परम विकल भै सोका प्रम्मा सब जाना मन अनुमाना मौर कच्छूना बसाईं जा करी ते दासी सो अबिनासी हमरे उतोर सहाई तब देता मुनी और गंधरस सब मिल करके ब्रम्मा जी के लोक सत्य लोक को गए भाए और शोक से अत्यंत व्याकुल बेचारी परिथी भी कौंका रख श्रीर धारन किये हुए उनके साथ थी ब्रम्मा जी सब जानगे उन्होंने मन में अनुमान किया कि इसे मेरा कुछ ही बच्छ नहीं चलने का तब उन्होंने परिथी से कहा कि जिसकी तुद्धासी है वही अमिनासी हमारा तुमारा दोनों का सहाईक है धर्नी धर्ही मन धीर कहे रंची हरीपद समीरू जानत जन की पीर प्रभू बंजही दारन विव्यत्ती प्रम्मा जी ने का कि ही धर्ती मन में धीरे धारन करके श्री हरी के चर्नों का समर्ण करो प्रभू अपने दासों की पीड़ा को जानते हैं ये तुमारी कठनी पत्ती का नाश करेंगे बैठे सुर सब करहीं विचारा कहें पाईं प्रभु करिय पुकारा पर बेकुंठ जान के कोई कोई कहें पैनिधी बस प्रभु सोई सब देवता बैठ करके विचार करने लगे कि प्रभु को कहां पाऊएं ताकि उनके सामने पुकार करें कोई बेकुंठ पुरी जाने को कहता था और कोई कहता था कि वे प्रभु शीर समुद्र में निवास करते हैं जाके हिद्ध भक्ती जसी प्रिती प्रभु तेंप्रगत सदा तेहीं रीती तेही समाज गिर्जा में रहूं अवसर पाईं सदा उसी रीती से प्रगट होते हैं ही पार्ती उस समाज में मैं भी था अशर पाकर मैंने एक बात कही हरी व्यापक सरवत्र समाना प्रेम ते प्रगट होही मैं जाना देश काल दिसी विदी सी हूँ माही कहो हूँ सो कहा जहां प्रवुन्ना ही मैं तो ये जानता हूं कि बगवान सब जगा समान रोप से व्यागबकक हैं प्रेम से व्य प्रगट हो जाती हैं दीश काल दिशा विदिशा में बताओ ऐसी जगा कहा हैं जहां प्रवुन्ना हूं अग जग में सब रही तब विरागी प्रेम ते प्रवु प्रगटे जिम आगी मोरव बचन सब के मन माना साधू साधू करी ब्रह्म बखाना वे चराचर में व्याप्थ होते हुए ही सबसे रही थे और विरक्थ है उनकोई कहीं आसकती नहीं है, वे प्रेम से प्रगट होती हैं जैसे अगझी अगझी अव्यक्त रूब से सर्वत्र व्याप्थ है तो जहां उसके लिए अर्नी मन्थन आदी साधन किये जाते हैं वहाँ में प्रगट होती है इसी परकार सर्वत्र व्याप्त भगवान भी प्रेम्च से प्रगट होती है मेरी बात सब को प्रिये लगी ब्रमा जिने सादू सादू कहकर बढ़ाई की मेरी बात सुन करके ब्रमा जी के मन में बड़ा हर्शुआ उनका तन पुलकित हो गया और नित्रों से प्रेम के आँसु बहने लगे तावे धीर बुद्धी ब्रमा जी सादू करके हाद जोड़ करके स्तूती करने लगे जै जै सुरनायक जन सुखदायक प्रनत पाल भगवनता गोदिज हितकारी जै असुरारी सिंदु सुता प्रियकंता पालन सुर धरनी अधहुद करनी मरम न जानी कोई जो सहज किर पाला दीन दियाला करो अनुगे सोई हिद्धी ताओं के स्वामी सेवको को सुक देने वाले शर्नागत की रक्षा करने वाले भगवन आपकी जै हो जै हो हिद्धी ताओं का हिद्ध करने वाले असुरों का विनाश करने वाले समुद्धर की कन्या श्री लच्छी जी के प्रिय स्वामी आपकी जै हो हिद्धी ताओं और प्रिथ्धी का पारण करने वाले आपकी लीला अधुद है उसका भेद कोई नहीं जानता ऐसे जो सभाव से ही किरपालू और दीन द्यालू है वे ही हम पर क्रिपा करें हे अविनाची सब के हिद्ध में निवास करने वाले अंतरियामी सरव्यापक परम अनन्द सवरोप अग्ये इंद्रियों से परे परम पित्र पित्र चृत्र माया से रहित मुकंद मोक्ष दाता आपकी जै हो जै हो इस लोकर पर लोक के सब भोगों से विरक्त था मों से सर्था चूटे हुए ज्यानी मुनी वरंद भी अत्यन्त अन्रागी प्रेमी बन करके जिनका राद दिन ध्यान करते हैं और जिनके गुनों के समुक अपकान करते हैं उन सचिरानन्द की जैहू जेही श्रिष्टी उपसाई त्रिवित बनाई संग सहाई न दूचा सो करू अघारी चिंत हमारी जानिय भक्ती न पूजा जो भावभे बंजन मुनी मन रंजन गंजन विप्ती बरू था मन बच करम बानी छाड़ी स्यानी सरन सकल सुर्जू था जिनोंने बिना किसी दूसरे संगी अथ्वा सहायता के अकेले ही या स्यम अपने को त्रिगुन रूप ब्रह्मा विष्णु शीव रूप बना करके अथ्वा बिना किसी उपादान कारण के अर्थात श्यम शृष्टी का अभिन निमत उत्पादान कारण मन करके तीन परकार की शिष्टी उत्पन की वे पापो का नाश करने माले भगवान हमारे सुधेने हम ना भगती जानते हैं ना पूजा जो संसार के जनम रित्यों के भेका नाश करने वाले मुनियों के मन को अनंद देने वाले और पत्यों के समू को नस्ट करने वाले हैं हम सब देटाओं के समू मन वचन और करम से चत्राई करने की बात छोड़ करके भवान जी की शरनाए हैं सारद शिरुती सेशा रिश असेशा जा कहुं कोई नहीं जाना जहीं दिन प्यारे वेद पुकारे द्रवाउं सो श्री भगवाना भाव बारीधी मंदर सब विदी सुन्दर गुन मंदर सुख पुंजा मुनी सिद्ध सकल सुर परम भे आतूर नमत नाथ पदकंजा सरस्ती वेद शेश्ची और संपुरन रिशी कोई भी जिसको नहीं जानते जिने देन प्रिये हैं ऐसा वेद पुकार करके कहते हैं वेही श्री भगवान हम पर द्या करें हिसन सार रुपी समुद्र के मत्ने के लिए मंद्राचल रूप सब परकार से सुंदर गुनों के धाम और सुखों की राशी नाथ आपके चरन कमनों में मुनी सिद्ध और सारे देटा वेही से अत्यनत व्याकुल हुकर के नमशकार करते हैं जानी सभे सोरभ भूमी सुनी बचन समेत सने गगन गिरा गंभीर भई हरनी सोक संदे देतार प्रिथिकोवे भी जान करके और उनके सने युक्त वचन सुन करके शोकर संदे को हरने वारी गंभीर अकाश्वानी हुई जनी डर पाहूं मुनि सिद्ध सुरेशा तुम ही लागी धरी हूं नर बेशा अंसन सहित मनुज अवतारा ले हूं दिन कर बंस उदारा हे मुनि सिद्ध और देताओं के सामियों डरम मत तुमारे लिए मैं मनुष्य का रूप धर्न करूंगा और उदार पुइत्र सूरे वंच में अंशों सहित मनुष्य का अवतार लूँगा कश्यप अदिती महा तब कीना तीना कहूं मैं पुरव बर दीना ते दश्यरत कुशलिया रूपा कोसल पुरी प्रगट नर भूपा कश्यप और अदिती ने बड़ा भारी तब किया था ने पहले ही उनको वर्द दे चुका हूं वेही दश्यरत और कुशलिया के रूपे मुनिश्यों के राजा हो करके श्री एयोध्या पुरी में प्रगट हूए हैं तिन के ग्रे अवतर ही जाएं रगुकुल तिलक सोचरियों भाईं नारद बचन सत्य सब करी हा हूं परम सक्ती समेत अवतरी हा हूं उनी के घर जाकर मैं रगुकुल में श्रीष्ट चार भाईयों के रूप में अवतर लूँगा नारद के सब वचन में सत्य करूँगा और अपनी पराशक्ती के सहित अवतर लूँगा हरी हूं सकल भुमी गरु आई निर्बे होहू देव समुदाई गगन ब्रम बानी सुनी काना तरंत फिरे सुरहिद्दे जुडाना मैं पृत्धी का सब वार हर लोँगा हिद्धी ब्रण तुम निर्बे हो जाओ अकाश्च में ब्रम भगवान जी की वानी को कान से सुन करके दीरतात्रंत लोटके उनका हिद्ध शीतल हो गया तब ब्रह्मा धर नहीं समुझावा अभे भई भरोस जी आवा तब ब्रह्मा जी ने पृत्थी को समझाया वे भी निर्बे हुई और उसके जी से भरोसा धांडस आगया निज लोग ही बिरंची गे देवन इह सिखाई बानर तनु धरी धरी मही हरी पद सेव हूँ जाएं देटाओं को ये सिखाकर कि वान्रों का शियत धर धर कर तुम लोग पृत्थी पर जाकर के भगवान जी के चर्णों की सेवा करो ब्रह्मा जी अपने लोग को चलेगे गए देव सब निज निज धामा भूमी सहीत मन कहूं विब्रामा विश्रामा जो कच्छु आईसु ब्रह्मा दीना हर से देव विलंबना कीना सब दीताओं अपने अपने लोग को गे पृत्थी सहीत सब के मन को शान्ती मिली प्रह्मा जी ने जो कुछ आग्या दी उससे देवता बहुत परसन्न हुए और उन्होंने वैसा करने में देर नहीं की वंचर देधरी चीती माही अतलित बल पर ताप तिन पाही गिरी तरो नख आयुद सब भीरा हरी मारग चितवही मती धीरा प्रिथी पर उन्होंने वनर देधारन की उनमें अपार बल और परताब थ सबी शूर्वीर थे परवत वरेख्ष और नक्खी उनके शैश्टर थे वे दीर बुद्धी वाले वानर रूप देधा भगवान जी के आने की रा देखने लगे किरी कानन जाँ जाँ भरी पूरी रहे निज निज अनेक रूची रूरी ये सब रूचीर चरित में भासा अवसो सुन ही जो बीच ही राखा विवानर परतों और जंगलों में जहां तहां अपनी अपनी सुन्दर सेना बना करके बरपूर चागे ये सब सुन्दर चरित्र मेंने कहा अब वह चरित्र सुनो जिसे बीच ही में छोड़ दिया था अवधपूरी रगुकुल मनी राउं वेद विदितते ही दसरत नाउं धरम दुरंदर गुननिदी ग्यानी हिर्दे भक्ती मती सारंग पानी अवधपूरी में रगुकुल शि ख्या थे वे धरम धरंदर गुनों के बंडार और ग्यानी थे उनके हिद्दे में शांगर धनुष धारंद करने माले भगवान जी की भक्ती थी और उनकी बुद्धी भी उनहीं में लगी रहती थी कुशल्या आधी नारी प्रिय सब आचरन पुनीद पती अनकूल प्रेम देड हरी पाद कमल विनीद उनकी कुशल्या आधी प्रिय रानिया सभी पृत्रा चरन वाली थी बड़ी विनीद और पती के अनकूल चलने वाली थी और शिरी हरी के चरन कमलों में उनका दिड प्रे गुर ग्रेह किया हूं तरंत मही पाला चरन लागी करीब बिने विसाला एक माद राजा के मन में बड़ी गिलानी हुई कि मेरे पुत्तर नहीं है राजा तरंती गुरु के घर गे और चरनों में परनाम करके बहुत विने की नीज दुख सुक सब गुरही सुनाई राजा ने अपना सारा दुख सुक गुरु को सुनाया गुरु विशिष्ट ने उन्हें बहुत परकार से समझाया और कहा धीर धरो तुमारे चार पुत्तर होंगे जो तीनों लोकों में परसिद्ध और भक्तों के भे को हरने वाले होंगे श्रिंगी रिशी बशिष्ट बुलावा पुत्र काम सुब जग्य करावा भक्ती सहित मुनि आहूती दीनी प्रग्ते अगनी चरू कर लीनी वशिष्टी ने श्रिंगी रिशी को बुलवाया और उन से शुब पुत्र कामेश्टी यग्य कराया मुनि के भक्ती सहित आहूतियां देने पर अगनी देव हाथ में चरू हविष्ट अन खीर लिए प्रग्त हुए जो वशिष्ट का हिदे विचारा सकल का जो बहां सिद्ध तुमारा ये हवी बाटी देहों निरिप जाएं जथा जोग जेहीं भाग बनाएं और दश्रत से बोले वशिष्ट ने हिद्ध में जो कुछ विचारा था तुमारा वे सब काम सिद्ध हो गया ही राजन आप तुम जाकर के इस हमिशन पायस को जिसको जैसा उचित हो वैसा भाग बनाकर बाट दो तब अद्रिस्य भे पावक सकल सबही समुझाई परम अनंद मगनन रिप हरसना हिद्ध समाई तर अंतर अगनी देव सारी सभा को समझा करके अंतर ध्यान होगे राजा परम अनंद में मगन होगे उनके हिद्ध में हर समाता नहीं था ता मही राएं प्रिये नारी बुलाईं कुशल्या आदी तहां चली आईं अर्द भाग कुशल्या आदी दीना उवे भाग आदे करकीना उसी समय राजा ने अपनी प्यारी पत्नियों को बुलाया कुशल्या आदी सब राणिया वहां चली आई राजा ने पायस का आदा भाग कुशल्या को दिया और शेश आदे के दो भाग किये के कओ कहें निपसो दियों रहियों सो उभे भाग पुणि भैसू कुशल्या के कई हाथ धरी दिन ही समथ रही मन प्रसन्न करी वह उनमें से एक भाग राजा ने कगई को दिया शेश चो बच रहा उसके फिर दो भाग हुए और राजा ने उनको कुशलिया और किकई के हाथ पर रख करके अथात उनकी अन्मती ले करके और इस परकार उनका मन परसंद करके समित्रा को दिया एही मिधी कर्व सहित सबनारी बही हिद्दे हर्शित सुख भारी जा दिन ते हरी गर्वी आए सकल लोक सुख संपती चाए इस परकार सब इस्तरियां घर्वती हुई वे हिद्दे में बहुत हर्शित हुई उन्हें बड़ा सुख मिला जिस दिन से श्री हरी लीला से ही गर्व में आए तब लोकों में सुख और संपती चागे मंदिर महें सब राज ही रानी सोबा सील तेज की खानी सुख जुत कछुक काल चली गएं जेहिं प्रभु प्रगट सुख अफसर भें सोबा सील और तेज की खान बनी हुई सब रानियां महल में शोबित हुई इस प्रकार कुछ समय सुख पुरगबीता और वे अफसर आ गया जिसमें प्रभु को प्रगट होना था जोग लगन ग्रेह बारति थी सकल भे अनुकूल चरु अरु अचर हर सजुत राम जनम सुख मूल योग लगन ग्रेह वार और तिति सब ही अनुकूल हो गई जाड और चेतन सब हर से भर गे क्योंकि शीराम का जनम सुख का मूल है नुमीति थी मधु मास पुनीता सुकल पच्छ अवे जित हरी प्रीता मध्य दिवस अति सीतना घामा पमन काल लोक विश्रामा पुित्र चेत्र का महीन था नुमीति थी शुकल पक्ष था और भगवान जी का प्रीय अभिजित महूरत था तो पैर का समय था ना बहुत सर्दी थी ना धूब गर्मी थी वे पुित्र समय सब लोगों को शांती देने वाला था सीतल मंद सुर भी बेह बाओं हर्शित सुर संतन मन चाओं बन कुसुमित गिरी गन मनियारा इस्त्र वही सकल सरिता अमरत धारा शीतल मंद और सुगंदित पवन बेह राथा देवता हर्शित थे और संतों के मन में बड़ा चाओ था वन फूले हुए थे पर्तों के समू मनियों से जगमगा रही थे और सारी नदियां अमरत की धारा बहा रही थी सो अवसर विरंची सब जाना चले सकल सुर सजी विवाना गगन बिमल संकुल सुर जू था काओं ही कुन धर्व बरू था जब भ्रमा जी ने वे भगवान जी के परकट होने का अफसर जाना तब उनके समेथ सारे देवता विवान सजा सजा कर चले निर्मल आकाश तीताओं के समू से भर गया गुनों का गान करने लगे बरसही सुमन सुअंजली साजी गह गही गगन दुन्धवी वाजी अस्तुती करही नागमुनी देवा बहुविदी लावी निज निज सेवा और सुन्दर अंजलियों में सजा सजा कर उस बरसाने लगे अकाश में घमा घम नगाडे बचने लगे नागमुनी और देवता स्तुती करने लगे और बहुत परकार से अपनी अपनी सेवा उपहार भेट करने लगे सुर समू बिनती करे पहुँचे निज निज धाम जग निवास प्रभु प्रगटे अखिल लोक भिसराम देटाओं के समू बिनती करके अपने अपने लोक में जा पहुचे समस्त लोकों को शांती देने वाले जगत अधार प्रभु प्रगट हुए भई प्रगट क्रीपाला दीन दियाला को सल्या हितकारी हर्शित महतारी मुनी मन हारी अधवुद रूप बिचारी लोचन अभी रामा तनुघन शामा निज आयुद भुज चारी बोशन बन माला नियन विसाला सुबा सिंदु खरारी दीनों पर दिया करने वाले को शल्या जी के हितकारी क्रीपाल प्रभु प्रगट हुए मुनियों के मन को हरने वाले उनके अधवुद रूप का विचार करके मता हर्स से भर गी नेत्रों को अनन्द देने वाला मेग के समान शाम छिरी था चारों भुजाओं में अपने खास आयुद धारन किये हुए थे दीवे आवोशन और वन मला पहने थे बड़े बड़े नेत्र थे इस प्रकार शुबा के समुद्र तथा खर राक्षिश को मारने वाले भगवान प्रगठ हुए केह दुईकर जोरियस तो थी तोरी केही विधी करो अनन्ता माया गुन ग्याना तीत अमाना वेद पुरान भननता करना सुख सागर सब गुन आगर जेही गावी शुरुती संता सो ममहित लागी जन अन्रागी भ्यो प्रगठ शिरिकंता दोनों हाथ जोड़ करके माता कहने लगी है नन्त मैं किस बरकार तुमारे इस्तुती करूँ वेद और पुरान तुमको माया गुन और ग्यान से परे और परिनाम रहित बतलाते हैं शुरुतियां और संतजन दियार सुक्का समुद्र सब गुनों का धाम कह करके जिनका गान करते हैं वही भक्तों पर प्रेम करने वाले लच्छिमवती भगवान मेरे कल्यान के लिए प्रगठ हुए हैं ब्रह्मान निकाया निरमती माया रोम रोम प्रति बेद कहे मम और सौबासी ये उपःसी सुनत धीर मत धिर्णा रहे उपजा जब ग्याना प्रभुमसुकाना चरित बहुत विधि कि नहीं चहे कही कथा सुहाई मातु भजाई यही परकार सुत प्रेम लहे वेद कहते हैं कि तुमारे परतेक रोमा में माया के रचेहवे नेके ब्रहमाडों के समू भरे हैं वे तुम मेरे घर में रहे इस हंशी की बात के सुनने पर धीर विवेक्षी पुर्षों की बुद्धी भी स्थिर नहीं रहती विच्रित हो जाती है जब माता को ग्यान उत्पन हुआ तब प्रभु मुस्कराए ये बहुत परकार के च्रित्र करना चाते हैं उन्होंने पूर जनम की संदर कता के करके माता को समझाया जिससे उन्हें पुत्र का वासल्य प्रेम प्राप्त हो बगवान जी के प्रती पुत्र भाव हो जाए माता पुनी बोली सोमती डोली तद्जू तात ये रूपा कीजे रिसु लीला अति प्रियसीला ये सुक परम अनूपा सुनी बचन सुजाना रोदन ठाना हुई बालक सुर्भूपा ये चर्ती जे गाव ही हरी पदपामी तीना परही भाव कूपा माता की वे बद्धी बदल गए तब भीर बोली ही तात ये रूप छोड़ करके अत्यंत प्रियसीला लीला करो मेरे लिए ये सुक परम अनूपम होगा माता का ये वचन सुन करके दीटाओं के स्वामी सुजान भगवान जीने बालक रूप होकर रोना शुरू कर दिया तुल्सी दासी कहते हैं जो इस च्रित्र का गान करते हैं वे श्री हरी का पत पाते हैं और बेसंसार रुपी कोप में नहीं गिरते बिप्रधिनु सुर संतहित लेनह मनुज अवतार निज इच्छा निर्मित तनु माया गुन गोपार ब्रामन गव देटार संतों के लिए भगवान जीने मनुश्य का अवतार लिया वे ग्यान में माया और उसके गुन सत रज तम और बाहरी तथा भीत्री इंदियों से परे हैं उनका दिवशीर अपने इच्छा से ही बना है किसी करम मंदन से परव शोकर त्री गुनात्मक भोदिक पदार्थों के द्वारा नहीं सुने सिसु रुदन प्रम प्रिय बाने सब भ्रम चली आई सब रानी हरसित जहां तहां धाई दासी अनंद मगन सकल पुरवासी बच्चे के रोने की बहुती प्यारी ध्वनी सुन करके सब रानिया उतावली हो करके दोड़ी चली आई दासिया हरसित हो करके जा तहां दोड़ी सारे पुर्वासी अनन्द में मगन होगे दसरत पुत्र जनम सुनी काना मानहुं ब्रह्म अनन्द समाना प्रह्म प्रेम मन पुलक सरीरा चाहत उठन करत मति धीरा राया दशरत जी पुत्र का जनम कानों से सुन करके मन ब्रह्म अनंद में समागे मन में अतिशे प्रेम है शेर पुलकित हो गया अनंद में अधीर होई बुद्धी को धीरज दे करके और प्रेम में शिथिल हुए शेर को संभाल करके वे उठना चाहते हैं जाकर राम जाकर नाम सुनत सुब होई मौरे ग्रै आवा प्रभु सोई प्रम अनंद पूरी मन राजा कहा बुलाई वजाहू बाजा जिनका नाम सुनने से ही कल्यान होता है नहीं प्रभु मेरे घर आए हैं ये सोच करके राजा का मन प्रम अनंद से पूर्ण हो गया उन्होंने बाजे वालों को बुला करके कहा कि बाजा बजाओ गुरुवशिष्ट के ग्यों हंकारा आए द्वियन सहित निरिप द्वारा अनपम बालग देखनी जाएं रोप राशी कुन कहीना सिराएं गुरुवशिष्ट रोप के पास बुलावा गया में ब्रामनों को करके अनपम बालग को देखा जो रोप कि राशी है और जिनके गुन कहनों से समापत नहीं होते